Everyone good evening and welcome back to my new vlog. ये जो वीडियो है ये शुरू हो रहा है छः तारीख की इवनिंग से। तो जन्माष्टमी का दिन है और मैंने आप लोगों को बताया था इससे पहले वीडियो में कि मेरी कुछ हेल्थ इशू चल रहे हैं जिसकी वजह से मैं जन्माष्टमी का व्रत नहीं ले पाई थी। और मॉर्निंग में ना मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी, लेकिन उसके बाद जो है आ, मैं डॉक्टर के पास गई और फिर उनसे दवाई वगैरह लेकर आई तो मुझे काफ़ी ज़्यादा रिलीफ हो गया था। इसी वजह से थोड़ा सा मैं इस टाइम पे उठ पाई हूँ। तो शाम का टाइम है, बस जल्दी से मैं ये थोड़े से कपड़े थे ना इनको फ़ोल्ड कर रही हूँ। और आजकल ना मैं बहुत कम कम कपड़े वॉश करती हूँ ताकि काम का ज़्यादा बर्डन ना पड़े। और कम कम कपड़े रहते हैं ना तो टाइम से जो है वो फ़ोल्ड भी हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा बर्डन भी नहीं पड़ता है। तो बस यहाँ पर जो है मैंने कपड़े कर लिए हैं फ़ोल्ड और अब बच्चे करेंगे अपने ट्यूशन जाने की तैयारी। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं वंशिका के बाल बना दूँगी। तो कभी तो वो खुद से ही बना लेती है, लेकिन कभी जब उसका मन नहीं करता है ना तो फिर वो मुझसे बनवाती है। और अभी मतलब उसको ना इतने अच्छे से आता नहीं है, ढीली ढीली सी चोटी करती है अपनी। तो यहाँ पर मैंने उसकी छोटी सी पोनीटेल कर ली है और अभी दोनों बच्चे चले जाएँगे ट्यूशन। और यहाँ पर ब्लिंकिट से मैंने कुछ सामान मंगवाया था, तो क्योंकि आज फेस्टिवल है तो मैंने सोचा क्यों ना मैं कुछ अच्छा बनाऊँ। और इसी के लिए ना सबसे पहले मैं यहाँ पर चावल भिगा दूँगी क्योंकि मुझे प्रसाद के लिए खीर बनानी है। सुबह से तो अपनी हालत को देखते हुए मैंने ये बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि मैं बहुत ज़्यादा कुछ कर पाऊँगी। तो ये तो था मेरे माइंड में कि शाम को मुझे कुछ मीठा बनाना है, बट मीठे में डिसाइड नहीं था। मतलब मेरे माइंड में ना दो तीन चीज़ें चल रही थी कि या तो मैं हलवा बना लूँगी या मैं सिवई या मैं खीर बनाऊँगी। तो जब मैंने देखा कि हाँ अब मैं काफ़ी अच्छा फील कर रही हूँ तो फिर मुझे लगा कि चलो प्रॉपर पूरी जो थाली है भोग की वो बना लेनी चाहिए क्योंकि अब मैं थोड़ा सा ठीक हूँ। तो मैंने खीर के लिए चावल भिगा दिए हैं और आलू चढ़ा दिए हैं बॉयल होने के लिए। तो ये दो काम मेरे जब तक होंगे तब तक मैं अपने लिए जो है यहाँ पर चाय बनाऊँगी। तो मैं ग्रीन टी बनाने वाली हूँ। ग्रीन टी अच्छी होती है और वैसे भी शाम को मेरा भी कुछ ख़ास दूध वाली चाय पीने का मन करता नहीं है आजकल, तो इस वजह से भी मैंने ग्रीन टी बनाई। और बस चाय वगैरह पीने के बाद फिर से आ गई हूँ किचन में, क्योंकि अब मेरे माइंड में था कि मुझे काफ़ी कुछ बनाना है। तो आलू बॉईल हो चुके थे और दूध भी जो है मैंने मंगाया था तो वो भी मैंने बॉईल कर दिया था। अभी दूध में एक बार मैं और अच्छे से इसको पकाऊंगी, एक बॉईल और आने दूंगी क्योंकि थोड़ा सा ठंडा हो गया था। और इस दूध में ना थोड़ी सी मलाई जम गई थी तो वो भी मैंने एक कटोरी में अलग से निकाल ली है मक्खन के लिए। तो आलू उबल गए हैं, आलू को मैंने एक प्लेट में रख दिया है अलग, तब तक ये ठंडे हो जाएंगे। और इतनी देर में मैं एक सूखी सब्ज़ी की तैयारी करूँगी। तो फ्रिज में मैंने देखा तो मेरे पास एक पत्ता गोभी रखी हुई थी, तो बस इसी की ही सूखी सब्ज़ी मैं बनाने वाली हूँ।
और बहुत अच्छी बनी थी। अब मैं आपको बता सकती हूँ कि सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनी थी और बिना लहसुन, प्याज और बिना टमाटर के भी सब्ज़ी बहुत अच्छी बन जाती है। और जब आपको प्रसाद वाला खाना बनाना होता है ना तो उसमें ना जाने एक अलग सा टेस्ट अपने आप ही आ जाता है। तो यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी को जो है बारीक बारीक कट कर लिया है। इसमें मैं आलू ऐड नहीं करूँगी ना, तो इसमें आलू ऐड कर सकते हैं। मैं एक रीज़न ये भी है कि आलू टमाटर की सब्ज़ी बन रही है तो इस वजह से भी मैं पत्ता गोभी में आलू ऐड नहीं कर रही हूँ। तो बस यहाँ पर सब्ज़ी कट करके मैंने अलग रख ली है। इस बीच आलू जो है वो भी ठंडे हो गए थे, तो बस फटाफट से इनको भी छील कर जो है मैं रख लूँगी। तब तक कि आलू मैं छीलूँगी ना, उधर मैंने दूध भी चढ़ा दिया है, तो एक बार और उसको मैं बॉईल आने का वेट कर रही हूँ, क्योंकि ठंडे दूध में फिर चावल डालूँगी तो वो थोड़ा सा दिक्कत करेंगे। तो बस यहाँ पर जैसे ही मैंने आलू छीले और देखा कि दूध अच्छे से जो है उबलने लगा है, अब मैंने यहाँ पर इसमें ऐड कर दिए हैं चावल। सबसे पहले खीर बनाने का रीज़न यही है कि खीर बनाने में लगता है थोड़ा सा ज़्यादा टाइम, और मैं बहुत ज़्यादा खीर नहीं बना रही हूँ, थोड़ी थोड़ी सी ही बनाऊँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा तो घर में कोई खाता नहीं है और फिर बच जाए तो वो भी ठीक नहीं लगता है, तो इस वजह से कम खीर मैं बनाने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने दो इलायची तोड़ के जो है डाल ली है और बस अभी ये जो बर्तन है ना खीर वाला, इसको मैं दूसरे गैस में ट्रांसफ़र कर दूँगी और इसकी फ्लेम मैंने बिल्कुल लो कर दी है। जितनी धीमी आंच में खीर बनती है उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। ड्राई फ्रूट में नहीं ऐड करूँगी क्योंकि वेदांश ने पहले ही बोल दिया था कि मम्मा प्लीज़ आप ड्राई फ्रूट ऐड मत करना। तो बस उधर जो है मैंने खीर चढ़ा दी है, इधर सब्ज़ी में तड़के की तैयारी कर ली है, मस्टर्ड ऑयल डाला है, थोड़ी सी राई ऐड की है और जो पत्ता गोभी मैंने कट करके रखी थी वो भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। अब सूखे मसाले हम लोग डालेंगे, वही जो ड्राई मसाले होते हैं, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इस सब्ज़ी को ढक के पकने देंगे। तो पहले मेरा प्लान था कि मैं ना आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाती हूँ पहले, फिर गोभी की बनाऊँगी, लेकिन फिर प्लान चेंज हो गया, तो पहले मैंने गोभी की सब्ज़ी फ्राई करने के लिए रख दी है। जब तक सब्ज़ी बनेगी तब तक यहाँ पर कर लेते हैं पूरियों के आटे की तैयारी। तो थोड़ी सी मैंने इसमें अजवाइन डाल दी है और साथ में डाला है थोड़ा सा नमक। अब इस आटे को जो है गूंद लेंगे, तो फिर जब तक मैं टमाटर आलू की सब्ज़ी बनाऊंगी ना तब तक ये जो आटा है ये भी सेट हो जाएगा। हमारे मायके में भी या ससुराल में भी जब भी कभी जन्माष्टमी का व्रत रखते हैं ना, तो हम लोग मतलब वो बारह बजे वाला वेट नहीं करते हैं। तो जितनी जल्दी हम लोग जैसे खाना वाना बना के भोग वगैरह लगा लेते हैं, तो सबका अपना अपना हिसाब होता है, सब अपने तरीके से जो है ना व्रत करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अभी जो है आटा गूंद के मैंने साइड में रख दिया है और जो फ्रेश मलाई निकली थी ना उसका मैंने फटाफट से हाथों हाथ मक्खन भी बना लिया है। थोड़ा सा गीला हो रहा था मक्खन तो मैं उसको फ्रीजर में रख दूँगी सेट होने के लिए, क्योंकि मक्खन मिश्री का भी भोग लगेगा आज, तो मैंने फ्रीजर में रख दिया है। और यहाँ पर देखिए सब्ज़ी भी जो है पक चुकी है, इसमें थोड़ा सा मैंने हरा धनिया भी कट करके डाल दिया है।
और सूखी सब्ज़ी बनके तैयार है, इसको मैं निकाल लूँगी अलग बर्तन में। और अब इसी कढ़ाई में ना जो टमाटर की सब्ज़ी बनी है ना, वो मैं बनाऊँगी। तो देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी बनके तैयार हुई है। कढ़ाई को मैंने अच्छे से धो लिया है, फिर से इसमें सरसों का तेल डाला है, जीरा डाला है और दो टमाटर जो है वो मैंने कट कर लिए थे बारीक, वो इसमें डाल दिए हैं। उसके बाद सेम वही जो ड्राई मसाला होता है वो इसमें डालेंगे और फिर इसको ना ढक के पकाएंगे ताकि टमाटर बहुत अच्छे से गल जाए। और आज मैंने इसमें थोड़ा सा इमली का पेस्ट भी ऐड किया था सब्ज़ी में, जो कि मैं शूट करना भूल गई। तो कभी-कभी होता है ना, मुझे लग रहा था कि कैमरा ऑन है बट उस टाइम पे ऑन नहीं था। यकीन मानिए उस इमली का पेस्ट डालने के बाद जो आलू टमाटर की सब्ज़ी का टेस्ट आया है ना, बिल्कुल जो भंडारे स्टाइल वाली होती है ना, वो वाली सब्ज़ी बनी थी। तो आप लोग भी ज़रूर डालिएगा। यहाँ पर देखिए टमाटर अच्छे से गल गए हैं, मैंने थोड़ी सी कसूरी मेथी इसमें ऐड कर दी है। इसको मिक्स करेंगे और जो आलू हमने मैश करके रखे थे वो मसाले में डाल देंगे। और इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि जो आलू टमाटर की ये वाली सब्ज़ी होती है ना, तो बहुत ज़्यादा मतलब पतली सब्ज़ी भी अच्छी नहीं लगती है, गाढ़ी गाढ़ी सी हो तो ही पूरियों के साथ खाने में इसका मज़ा आता है। तो देखिए मैंने करीब एक छोटा ग्लास इसमें पानी ऐड कर दिया है और सब्ज़ी पकने के बाद इसमें मैंने खूब सारा हरा धनिया कट करके डाल दिया है और हमारी आलू टमाटर की सब्ज़ी बनके हो गई है बिल्कुल तैयार। एक बार खीर भी चेक कर लेते हैं। तो बस मैं पूजा करने जाने वाली थी तो खीर को चेक कर लिया है।
हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। तो जी शाम का टाइम है और अभी तक ना मैं खाने की तैयारी पे लगी हुई थी। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, व्रत तो मैंने नहीं लिया क्योंकि मेरी चल रही है मेडिसिन इस वजह से। तो अभी फ़िलहाल व्रत नहीं लिया है, लेकिन मैंने पूरा जो एक फेस्टिवल वाला खाना होता है ना, वही तैयार किया है। तो बस यहाँ पर जो है सब्ज़ी बन गई है आलू टमाटर की, उधर खीर पक रही है, अभी थोड़ी सी कसर है। पत्ता गोभी की सब्ज़ी मैंने बना दी है, आटा गूंद के रख दिया है और रायते के लिए दही निकाल दी है बाहर। तो अभी रायता बनाऊंगी और बनाऊंगी गर्मा गर्म पूरियाँ। लेकिन अभी हो गया है पूजा का टाइम, तो बस मैं जा रही हूँ पूजा करने के लिए क्योंकि करीब साढ़े सात पौने आठ बजे का टाइम हो चुका है। तो बस पहले पूजा करके आते हैं, उसके बाद फटाफट से जो है पूरियाँ बनाऊंगी, फिर भोग लगाऊंगी और तब तक जो है बच्चे भी ट्यूशन से आ जाएंगे। तो चलिए चलते हैं, पूजा करते हैं, उसके बाद आप लोगों से मिलती हूँ।
ना मैंने चांदी की कटोरी ली है और उसमें थोड़ा सा मक्खन डाला है और एक तुलसी का पत्ता, थोड़ी सी मिश्री। और बस अभी जो है इस भोग को मैं अभी ले जा रही हूँ क्योंकि सुबह से पूजा ही मैंने अब की है। आज सुबह तो हस्बैंड पूजा करके चले गए थे, इसीलिए मुझे शाम को ही मौका मिला है। तो आ, हमारे पास ना लड्डू गोपाल हमने वैसे नहीं रखे हुए हैं क्योंकि उनकी सेवा बहुत, उनके नियम होते हैं सेवा करने का भी, तो मुझे पता है कि मैं नहीं कर पाऊँगी, इसलिए लड्डू गोपाल मैंने वैसे नहीं रखे हैं। लेकिन हाँ, एक फ़ोटो है हमारे पास लड्डू गोपाल की, वो भी शायद हमें आ, किसी ने दी थी तो हमने अपने मंदिर में रखी हुई है, तो वो फ़ोटो में ही मतलब भोग वगैरह में सब कुछ लगा दूँगी।
तो पूजा मैंने कर ली है और साथ में पूरे घर में जो है धुनी भी कर ली है। फाइनली आज लोबान के कप जो है वो मुझे मिल चुके थे। तो बस धुनी करने के बाद चलते हैं दोबारा से किचन में। खीर बिल्कुल पक चुकी थी, लास्ट में इसमें चीनी ऐड करनी थी तो बस मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी है। और अब मैं गर्मा गर्म पूरियाँ जो है ना उसको तल लूँगी, क्योंकि अभी मुझे लगाना है भोग, क्योंकि जैसे ही फिर बच्चे ट्यूशन से आएँगे ना फिर उनको खाना देना होगा। हस्बैंड भी ऑफिस से आ रहे थे तो उनको भी काफ़ी ज़्यादा भूख लग गई थी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम लोगों के यहाँ बारह बजे तक हम लोग वेट नहीं करते हैं, तो जैसे ही भोग बनता है, भोग लगाने के बाद जो है सब लोग खाना खा लेते हैं। तो बस यहाँ पर मैंने जो भी मतलब भोग की पूरी होती है, तीन पाँच सात ऐसे करके भोग लगता है ना, तो मैंने भोग की तीन पूरी जो है ना वो निकाल ली है। और अभी मैं आपको थाली दिखाती हूँ पूरी। तो देखिए ये है हमारी आज की भोग की थाली और सब में मैंने जो है तुलसी डाल दी है, क्योंकि कहते हैं कि कृष्ण जी को तुलसी बहुत पसंद थी, तो मतलब पूरा हो जाता है भोग अगर तुलसी डाल दो तो।
ये आ गए दोनों। कैसा रहा ट्यूशन? खड़ी हो जा, खड़ी हो जा, इधर आ, इधर आ, इधर आ। कैसा रहा?
अच्छा था। हाँ भी कंप्लीट करूँगी।
होमवर्क? हाँ आज होमवर्क कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है?
हाँ कल मैम ने बोले कि कल फिर मैम टेस्ट लेंगी और हमारी टाइमिंग ग्यारह बजे है।
ठीक ठीक है। और वेदांश इधर आ।
हाँ?
यहाँ।
मेरे को कभी डांट नहीं पड़ती।
हाँ?
मेरे को तो डांट नहीं पड़ती।
डांट नहीं पड़ती? क्यों?
अभी अभी जस्ट आते समय इसने डांट खाई है ज़्यादा बोलने की वजह से।
नहीं मैंने नहीं खाई।
हाँ।
मैंने ऐसी मज़ाक में मैम ने डांटा क्योंकि ना मैं कह रहा था कि मैम मेरी तरफ़ से भी इसको मारो।
हाँ।
ये इसलिए मेरे हिस्से की मार तो इसने खाई है मोस्ट।
<laughs> चल दो और मैं खाना लगा रही हूँ, ठीक है?
हाँ अब होमवर्क कर हाँ अभी नहीं अभी नहीं।
चलो। मैंने पूरी सब्जी रायता बनाया है।
अब तो भूख लग गई अब दे ही दे।
ठीक है, चलो। खा के बताओ कैसी हो रही है। आराम से गर्म है ना?
बहुत ज़्यादा
पक्का अच्छी बनी है?
बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इसीलिए ये मेरी फेवरेट है।
हम्म चलो खा ले।
हाँ।
वगैरह सबका हो चुका है और अब बारी आती है खूब सारे बर्तनों को वॉश करने की। तो जितना ज़्यादा खाना बनता है ना उतने ही हिसाब से बर्तन भी हो जाते हैं। आज बर्तन भी बहुत ज़्यादा हो गए थे, तो बस फटाफट से मैंने बर्तनों को जो है मांजना शुरू कर दिया है। किचन मैंने थोड़ी बहुत पहले ही क्लीन कर दी थी, बाकी का जो फाइनल वाली क्लीनिंग होती है ना, एक फ़ाइनल टच देना होता है, वो मैं बाद में क्लीन करूँगी। मतलब पहले बर्तन धुल जाए उसके बाद। और एक टेंशन फ्री मैं इसलिए भी हूँ क्योंकि बच्चों की छुट्टी है नेक्स्ट डे, तो सोने की कोई टेंशन नहीं है कि जल्दी ही सोना है, सुबह जल्दी उठना है, तो आराम से काम करके हम लोग आराम से जो है अपना डिस्कवरी का एक दो एपिसोड देख के सो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर धुल चुके हैं बर्तन, अब कर दूँगी पूरी हॉब को क्लीन, किचन क्लीन कर दूँगी और बस इसी के साथ जो है मैं अपने इस वाले वीडियो का भी एंड करूँगी। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक ले बाय बाय, टेक केयर।